तो आज हम एक्चली पढ़ेंगे लाजिकल थियूरी यह एकनामिक्स का एक टॉपिक है मुझे कहा गया था कि मैं समझाओं लाजिकल थियूरी ऑफ इंकम एंड एक्सपेंडिचर तो उससे पहले मैं समझाना चाहते हूं कि लाजिकल थियूरी क्या है ठीक है तो आज मैं पढ़ा रही हूं मैं सब कुछ पहले ही लिख चुकी हूं और मैं आप लगों को एक्स्पेंड करूंगी तो आप कॉमेंट कीजिए का कि कौन सा वे ज्यादा बहतर है वो जिसमें मैं लिखती हूं और फिर समझाती जाती हूं या वो जिसमें पहले से लिखा हुआ है और मै समझा रही हूं ठीक है तो क्लासिकल थियूरी अब यह थियूरी इसकी बेसिस बेसिकली हुई थी आदम स्मिट से आदम स्मिट ने कहा था कि मार्केट में एक इन्विसिबल हैंड है जो हर चीज को एड़्जस्ट कर देता है अगर लेबर की डिमांड कम हुई तो वेजस कम हो जाएंगी वेजस कम हुई तो डिमांड जादा हो जाएंगी और आपकी सप्लाय और डिमांड एकिलिब्रियम पर ही रहेगी इसका बेसिकली यहीं कॉंसेप्ट था कोई पी चीज कम होगी उसका इंपक्ट दूसरी चीज पर आएगा और इस तरह इवेंचली आपकी जो सप्लाय है जो आपकी एकिनोमी है वह एकिलिब्रियम पर ही रहेगी इंविजिबल हैंड किसी को कुछ नहीं करना इसमें यह मना करता है कि गवर्मेंट कुछ करें जिसे अमने पढ़ा तके बॉंड्स खरीदें बेचने का काम करता है गवर्मेंट सप्लाय डिमांड को बढ चलाएगा और पॉफेक्टली चलाएगा किसी भी आउटसाइड इंटराक्शन की ज़रुरत नहीं है गवर्मेंट को इससे हट जाना चाहिए ठीक है तो यहीं है कि सेल्फ एज़स्मेंट मेकानिजम है एक चीज बंद होई दूसरी चीज उस हिसाब से अज़स्ट होगी औ और वह एकिलिब्यूम पर फिर से आ जाएंगे ठीक है अब में एक बात कहना चाहते हूं कि यह थी अभी भी अवेलिबल है बहुत लोग इस पर बिलीव करते हैं लेगिन इसके इंदर बहुत सा ही चेंज़स हुई है और यह तब बैकफायर होई थी जब ग्रेट डिप्रे एर्स के लिए हो रहा था तब यह थी बैकफायर हुई थी और तब एक और थी आए थी जिसको कहते हैं की नीजियन थी ठीक है तो अब इसके दो बिलीव है यह थी दो बिलीव इस पर काम करती है पहला है से लोग ठीक है वैं दा एकिनोमी प्रोड्यूस असर्टें लेवल of real GDP it also generates the income needed to purchase that level of GDP इसका argument क्या है कि अगर मैं यह marker बना रही हूं और मैं यह बेच रही हूं तो मेरे पास ऐसे markers जितने मैंने बनाए और बेचे तो वह income मेरे पास आ गई है कि मैं और चीज़ें जो बनी हुए दूसरे लोगों से वह खरीद हूं प्रियर जीडिप यह नहीं आपका आउट्पट कितना रहा आपने कितनी चीज़ें प्रड्यूस की है आपकी एकनोमी में तो जब हम एक सर्टें लेवल प्रड्यूस करते हैं प्रडक्स का वह income भी बनाता है कि हम वह चीज़ें खरीद सकें लेकिन लेकिन मसला यह है कि हर बंदा अपनी पूरी income spend नहीं करता सेव भी करता है आप इसमें लोग एक और आग्यूमेंट देते हैं कि अगर वह सेव करता है वह सेविंग आपकी investment में जाती है पेशक लेकिन अगर उस बंदे ने बैंक में सेव भी नहीं कियें आपने अपनी लिखियों में और इन सब चीजों में बॉक्स में रखे में पैसे अपने तकीएं के नीचे रखे में वह का इंवेस्ट हो रहे हैं वह तो इसमें एक हद तक यह सही है बड़ यह इन जगाओं पर बैक्पार करता है यह वाला लॉग और दूसर बिलीफ इनका है कि जो है फ्लेक्सिबल होते हैं इंट्रस रेट, वेज़ेज और प्राइस ठीक है अब इसमें इन्होंने कह दिया कि एकनोमी जितनी चीज़े बनाती है वो इतनी चीज़े खरीद भी सकती है उनकी डिमांड उतनी हो सकती है और वो एक लिवें पेही रहेगा लेगे मैंने आपको ब इसमें दिए पहुत हैं स्हूंते अगर आपकी सेविंग जाता है तो आपकी इंवेस्टमेंट भी होगी उनका number भी बढ़ जाएगा क्योंकि उन्हें interest rate कम देना पड़ेगा और यह उनकी लिए बहुत ज़्यादा attractive point होगा और wages of price का भी इसी तरह है कि अगर labor market में आपकी supplies जादा है और demand कम है तो आप wages जो है वो खुद बाखुद कम हो जाएंगी तो demand जो है आपकी वो बढ़ जाएंगी तो wages खुद बाखुद कम हो जाएंगी considering आपकी labor market में क्या हो रहा है उसी तरह price का है तो इसका basically यही point है कि आपकी बाहर से कोई चीज आके नहीं है बताता है government का कोई रोल नहीं है market खुद बाखुद अपने आपको equilibrium पर ले आती है और यह है आपकी classical theory that's it for this video I hope समझ आई अगर आई तो subscribe कर लें आप कुछ होगा थोड़ी और like कर ले आज का goal हमारा likes पर रखते हैं 30 हर like करने वाले को ए मिलेगा यह उनकी मा की दुआओं से ठीके तो चल आज का मारा goal है 30 और share करें इस video को आप जितना share करेंगे उतना subscribe और like पढ़ेंगे और इतनी मेरी motivation बढ़ेगी के मैं और वीडियोज बनाऊँ thank you so much for watching I will see you guys in my next video bye bye